प्यारे बच्चों, आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, रोकड़ प्रवाह विवरण, cash flow statement. परीक्षा में इस टॉपिक से बहुत से क्वेश्चन आते हैं। एक नंबर का एक क्वेश्चन बनता है, वह है कि रोकड़ प्रवाह विवरण किस आधार पर बनाया जाता है, तो उसका आंसर है लेखा मानक तीन संशोधित के अनुसार बनाया जाता है। अब इसकी डेफिनेशन भी पूछी जाती है, रोकड़ प्रवाह विवरण से आप क्या समझते हैं, तो सिंपल सा है, दो अवधियों के बीच रोकड़ कोषों में होने वाले परिवर्तनों को दर्शाने वाला विवरण रोकड़ प्रवाह विवरण कहलाता है। तो आप लिख सकते हैं कि दो अवधियों के बीच में रोकड़ कोषों में होने वाले परिवर्तनों को दर्शाने वाला विवरण रोकड़ प्रवाह विवरण कहलाता है। अब आता है कि रोकड़ कोष से आप क्या समझते हैं, रोकड़ कोष से आप क्या समझते हैं, तो रोकड़ कोष में हस्तगत रोकड़, बैंक में रोकड़ जमा राशि और रोकड़ तुल्य से हैं। तो रोकड़ कोष से आशय हस्तगत रोकड़, बैंक में जमा राशि व रोकड़ तुल्य से हैं। Thank you.